सो हेलो बच्चा लोग, welcome back to the revision series. एक ऐसा सीरीज जो कि सारे जेईई एस्पिरेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज जो टॉपिक हम लोग यहाँ पे कंप्लीट करने जा रहे हैं that is one of the major important topic of the mechanics section, that is your conservation of momentum and collision. ठीक है, इसके पहले हम लोगों ने ऑलरेडी जो इसका पार्ट वन है that is the centre of mass वो खत्म कर रखा है, तो उसको आप जाके देखें, उसका लिंक आपको नीचे मिल जाएगा। ठीक है, अच्छा यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट बातें और है। आज जो हम लोग डिस्कस करने जाएंगे जितना कुछ भी, सभी का नोट्स आपको पीडीएफ फॉर्मेट में मिलेगा, नीचे उसका लिंक आपको मिल जाएगा। ठीक है, सबसे पहले आप सारी बातों को यहाँ पे सुने, पूरे सेशन को ध्यान से सुने। अगर आप कंफर्टेबल है तो 1.5x स्पीड पे सुन ले। ठीक है, हमारा ये जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज्वाइन करना बिल्कुल भी मत भूलिए, क्योंकि यहाँ पे हम लोग अपने सारे कंटेंट्स को शेयर करते हैं। आपके साथ कोई भी वीडियो, कोई भी एजुकेशनल कंटेंट मिस नहीं होना चाहिए। सही है, यहाँ पे जो हम लोग टॉपिक्स को कवर करने वाले हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं, शुरुआत में हम लोग Momentum Conservation के जो कुछ स्टैंडर्ड वैरायटीज है, चाहे वो आपका बॉय ट्रॉली सिचुएशन हो, चाहे वो आपका एक्सप्लोजन वाला कॉन्सेप्ट हो, या फिर आपका block moving over another block हो, ये सारे वैरायटी हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और उसके बाद हम लोग धीरे धीरे यहाँ पे एंटर करना शुरू कर देंगे in collision, right. Basically collision जो आपका कॉन्सेप्ट है वो Conservation of Momentum के अंदर ही आता है। क्लियर है एकदम? अच्छा, हमने अपने चैनल पे ऑलमोस्ट मोर देन 95% सिलेबस रिवाइज कर रखा है, ट्वेल्थ कंप्लीट हो रखा है। सभी का लिंक आपको यहाँ पे इस पीडीएफ में भी है। आप जब इसे डाउनलोड करेंगे आपको सिर्फ इस लिंक पे क्लिक करना है और वो वीडियो आपको खुल जाएगा, राइट। इलेवेंथ के भी आपको ऑलमोस्ट सारे टॉपिक्स है और जो भी आपको यहाँ पे छूट रहा है वो भी आपको जल्द ही आ जाएगा। क्लियर है एकदम? चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। Let's start with the topic conservation of momentum and collision. चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे बात कर लेते हैं कि आपका नेट फोर्स क्या होता है, नेट Momentum क्या होता है। अगर आपने हमारा सेंटर ऑफ मास का वो जो लास्ट वीडियो है उसको देखा है तो उसके लास्ट पेज में हमने यही चीज डिस्कस किया था कि आपका जो सिस्टम का, सिस्टम पे लगने वाला जो नेट फोर्स होता है that is equal to total mass of the system multiplied by centre of mass का एक्सेलरेशन, राइट। और जो सिस्टम का नेट Momentum होता है that is equal to mass of the system multiplied by centre of mass का वेलोसिटी। क्लियर है एकदम? अच्छा, तो यहां से हम ये भी कह सकते हैं जो नेट फोर्स है that is equal to rate of change of net momentum. Clear है एकदम? अब यहां से आप देख सकते हैं अगर ये नेट फोर्स जो सिस्टम पे लग रहा है अगर वही जीरो हो, सिस्टम पे लगने वाला जो नेट फोर्स है अगर वही जीरो हो, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि आपका जो नेट Momentum है वो कांस्टेंट होगा, सिस्टम का जो Momentum है वो कंजर्व्ड रहने वाला है और इसी को हम लोग कहते हैं लीनियर Momentum Conservation. क्लियर एकदम? अगर आपका ये नेट Momentum कांस्टेंट है यानी कि सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी भी कांस्टेंट है। ठीक है सर, यहां से अब आपका दो सिनारियो बनता है। अगर आपका सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी शुरुआत से ही रेस्ट पे था, तो वो बाद में भी रेस्ट पे ही रहेगा। सेंटर ऑफ मास आपको रेस्ट पे ही रहने वाला है। और अगर आपका सेंटर ऑफ मास के पास कोई वेलोसिटी था तो वही वेलोसिटी आगे भी कंटिन्यूड या मेंटेन रहेगी। क्लियर है एकदम? ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग इसके ऊपर जो आपको एक स्टैंडर्ड वैरायटी होता है वो देख लेते हैं। पहले भी इसमें जेईई में सवाल पूछा जा चुका है तो आगे भी पूछा जा सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे ये एक स्टैंडर्ड सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन को डिस्कस करने से पहले कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं। तो हमने अभी अभी क्या समझा है कि आपका जो सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी है वो जीरो है, यानी कि सेंटर ऑफ मास का पोजीशन चेंज नहीं होने वाला है। अब हमारे पास सेंटर ऑफ मास का पोजीशन का एक फॉर्मूला है जो कि आपने सेंटर ऑफ मास में सीखा था, that R C M is equal to M one R one plus M two R two so on upon total mass of the system. तो अगर हम लोग दोनों तरफ चेंज ले, डेल्टा ले, तो आप देख सकते हैं कि सेंटर ऑफ मास का पोजीशन तो चेंज होने वाला है नहीं, तो लेफ्ट साइड आपका जीरो हो जाएगा और राइट साइड आपका होने वाला है M one delta R one vector plus M two delta R two vector, और जो आपका डिनोमिनेटर है वो तो जाके जीरो में ही मिल जाना है। सो बेसिकली इसी चीज़ को हम लोग इस्तेमाल करते हैं प्रॉब्लम सॉल्विंग में। प्रॉब्लम आपको किस वैरायटी का होता है, तो आपके सामने यहाँ पे एक स्टैंडर्ड सा एग्जाम्पल है, आपने ज़रूर से इस सवाल को किया भी होगा। सवाल में हमसे क्या कहता है कि आपके पास एक प्लैंक है, प्लैंक का मास कैपिटल एम है, प्लैंक का लेंथ आपको कैपिटल एल है, there is no friction between plank and the floor. Clear है एकदम? अच्छा, अब यहाँ पे एक लड़का है, बॉय है, बॉय का मास स्मॉल एम है और बॉय के पैर के बीच में और इस प्लैंक के बीच में बेसिकली फ्रिक्शन है। So basically boy can walk on this plank comfortably. तो सवाल में हमसे ये पूछता है कि अगर ये लड़का वॉक कर करके इस प्लैंक के अदर एंड पे पहुंच जाता है तो बताइए ये प्लैंक कितने से डिस्प्लेस हुआ है। अब आपको यहां पे एक बात समझ में आना चाहिए कि जब ये बॉय आपको राइट डायरेक्शन में मूव करता है, सो बेसिकली बॉय इस प्लैंक को लेफ्ट डायरेक्शन में पुश कर रहा होता है। सो प्लैंक के ऊपर फ्रिक्शन, प्लैंक के टॉप सरफेस पे फ्रिक्शन पीछे लगता है और बॉय के लेग पे फ्रिक्शन आगे लगता है। तो ओवरऑल जो मेरा सिस्टम है, मेरा सिस्टम यहाँ पे क्या होने वाला है, बॉय प्लस प्लैंक। तो ओवरऑल इस सिस्टम पे अगर आप ध्यान से देखें तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, एक्स डायरेक्शन में there is no net external force. और अगर कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो आपका सेंटर ऑफ मास का लोकेशन नहीं चेंज होने वाला है, यानी कि हम इस कॉन्सेप्ट को इस्तेमाल कर सकते हैं। शुरुआत में सब कुछ रेस्ट पे था, राइट, यानी कि सेंटर ऑफ मास आपको शुरुआत में रेस्ट पे था, तो बाद में भी वो रेस्ट पे ही रहने वाला है। ठीक है एकदम। So we are going to use this concept, right. अगर आपको कॉन्फिडेंस है तो आप इस सवाल को सॉल्व करें और उसके बाद आके इसका सोल्यूशन को देखें। क्लियर है एकदम? अच्छा, तो हम यहाँ पे सिंपली कह सकते हैं कि मान लीजिए ये जो प्लैंक है वो आपको पीछे घसक जाता है by a distance let us say x, ठीक है। तो जब तक ये लड़का प्लैंक के अदर एंड पे पहुंचा, तो अगर आप ध्यान से देखें, ध्यान से देखें तो इफेक्टिवली लड़का कितना चला है? लड़का तो भैया सिर्फ एल माइनस एक्स चला है ना। बच्चे यहाँ पे गलती क्या करते हैं कि प्लैंक के ऊपर वो एल चला है तो वो एल ही ले लेते हैं। लेकिन ये जो आपका कॉन्सेप्ट, ये जो फॉर्मूला है, यहाँ पे जितने भी आपको चेंज है वो विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड लेना है। तो आप समझ सकते हैं कि इफेक्टिवली लड़का जो है वो एल माइनस एक्स ही चला था। क्लियर है एकदम? अब आपको बस यहाँ पे इस फॉर्मूले को इस्तेमाल करना है, यानी कि m one delta x one plus m two delta x two is equal to zero. तो हम इस फॉर्मूले को यहाँ पे इस्तेमाल करेंगे, राइट। यहाँ पे जो एम वन है वो बॉय के लिए है, तो अगर आप ध्यान से देखिए तो एम वन की जगह हमने एम रखा है, डेल्टा एक्स वन यानी कि बॉय का पोजीशन कितने से चेंज हुआ है, so that is L minus x, और वो राइट साइड था, राइट साइड को हम लोग पॉजिटिव ले रहे हैं, ये सब वेक्टर क्वांटिटीज है, तो यहाँ पे प्लस एल माइनस एक्स रखा है। लेकिन वहीं जब प्लैंक की बात करोगे तो प्लैंक आपको लेफ्ट साइड मूव किया है, तो ये आपको माइनस एक्स होने वाला है, इज इक्वल टू जीरो। यहाँ से आपका एक्स का वैल्यू निकल के आ जाएगा। क्लियर है एकदम? अच्छा, अब यहाँ पे आपको थर्ड पॉइंट देखिए, ये जो आपका बॉय ट्रॉली सिचुएशन होता है, सवाल इजी है, कॉन्सेप्ट भी इजी है, लेकिन यहाँ पे छोटा सा फैक्टर होता है जो कि बहुत से बच्चे गलती करते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हमसे सवाल क्या पूछ रहा होता है, हमसे सवाल पूछता है कि एक बॉय है, उसका मास एम है, वो एक ट्रॉली पे खड़ा है जिसका मास कैपिटल एम है। क्लियर है एकदम? अब ये लड़का जो है वो जंप करता है इस ट्रॉली से। हमें क्वेश्चन में लैंग्वेज क्या दिया है, boy jumps with u relative to the trolley, find the trolley velocity. अब सबसे पहले तो आपको ये बात को समझना होगा कि भैया ये ट्रॉली के पास वेलोसिटी आया कैसे। जब ये लड़का जंप करता है सो बेसिकली वो इस ट्रॉली को पीछे पुश करता है अपने पैरों से, तो वो ट्रॉली उस लड़के को आगे पुश करता है। यहाँ पे वो पुशिंग फोर्स बेसिकली फ्रिक्शन है। ठीक है, तो पहली बात तो ये आप समझ सकते हैं कि लड़का और ट्रॉली को अगर हम सिस्टम बना लें तो आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में कोई भी नेट फोर्स नहीं है। इसका मतलब हम लोग इसका मतलब हम लोग Momentum Conservation लगा सकते हैं अलोंग दी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन। पहला तो ये पॉइंट एकदम क्लियर हो जाना चाहिए। दूसरा पॉइंट आपको ये है कि जब जब आपको सवाल में ऐसा लैंग्वेज यूज करता है तो वहां पे एक बात हिडन होती है, boy jumps with u relative to trolley, ये आपको आफ्टर जंप की कहानी है। कूदने के बाद लड़के का जो भी वेलोसिटी था विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, ये यू वो नहीं है। This u is relative velocity of a boy with respect to the trolley after the jump. ठीक है, तो इसका सोल्यूशन ध्यान से देखिए, आपको पक्के तौर से समझ में आ जाएगा। सो बेसिकली यहां पे होने क्या वाला है कि ये लड़का जो है आपको कूदा। मान लीजिए कि लड़के का जो वेलोसिटी है वो u1 है और ये u1 ग्राउंड के रेस्पेक्ट में है। आप जब भी Momentum Conservation इक्वेशन लगाते हैं तो वहां पे जितने भी Momentum लिखते हो, वेलोसिटी लिखते हो, वो आपको ग्राउंड फ्रेम में होना चाहिए।
तो इस लड़के का वेलोसिटी एक्चुअली में u1 था और जैसे ही वो कूदा ट्रॉली के पास एक वेलोसिटी v आ गया, राइट। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं ना कि velocity of boy with respect to trolley, relative का फॉर्मूला लगा रहे हैं, velocity of boy with respect to trolley is nothing but V B minus V T. हमें ये वी बी बाई टी दे रखा है, हमें ये रिलेटिव वेलोसिटी यू दे रखा है इस पूरे क्वेश्चन में। समझ में आ रहा है मेरा बात? अच्छा सर ये वी बी कितना है? ये तो भैया बॉय का वेलोसिटी है विच इज यू वन। सर ये वी टी कितना है? तो सर ये तो ट्रॉली का वेलोसिटी है, लेकिन आपका ट्रॉली पीछे जा रहा है, राइट। तो यहाँ पे आप इसे विथ साइन सब्सटीट्यूट करेंगे तो आप माइनस वी पुट करेंगे। ऑलरेडी यहाँ पे एक माइनस साइन था तो यहाँ पे बेसिकली माइनस माइनस प्लस हो जाने वाला है। सो यहाँ से आपको समझ में आ रहा है कि एक्चुअली में बॉय का जो वेलोसिटी है ग्राउंड फ्रेम में that is u minus v. हमें इस पूरे क्वेश्चन में वी सॉल्व करना है। क्लियर है एकदम? अच्छा, अब अगला पॉइंट क्या है कि भैया आपका Momentum तो कांस्टेंट है, यानी कि कूदने से पहले सिस्टम का जो Momentum था, कूदने के बाद सिस्टम का Momentum उतना ही होना चाहिए। अब कूदने से पहले सिस्टम के पास तो कोई Momentum था ही नहीं, यानी कूदने के बाद भी सिस्टम का नेट Momentum जीरो होना चाहिए। इसका मतलब जितना Momentum ट्रॉली का पीछे है उतना ही Momentum इस बॉय का आगे भी होना चाहिए। तो यहां से हम सिंपली कह सकते हैं that M U one should be equal to capital M V. आप यहां से यू वन की value U minus V substitute करेंगे और आपको ट्रॉली का जो स्पीड है वो निकल के आ जाएगा M U upon M plus capital M. Clear एकदम? आई होप आपको ये पूरा अच्छे से समझ में आया है। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है क्योंकि इसी वैरायटी का एग्जैक्ट आपको एक और नेक्स्ट वैरायटी दिखने वाला है, that is your gun bullet situation. और ये सेम वैरायटी आपको JEE Main 2020, अ, 2021 में आपसे पूछा गया था, जहां पे सवाल में Muzzle Velocity का प्रयोग किया गया था। ये वर्ड आपको क्वेश्चन में था and it trouble a lot of students. तो ध्यान से समझिए, आपके सामने यहाँ पे एक बुलेट है, राइट। अ, ये आपका येलो वाला बुलेट है, ये आपको गन है। गन का मास हमें कैपिटल एम दे रखा है और इस बुलेट का मास हमें स्मॉल एम दे रखा है, ठीक है। तो आपने जैसे इस बुलेट को फायर किया तो आप सभी को पता है, आप नाइन से ही ये चीज़ पढ़ते आ रहे हैं कि ये गन जो है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में रिकॉइल करता है। अगर आपका बुलेट आगे जाएगा तो गन आपको रिकॉइल करेगा पीछे की तरफ। हमसे वही रिकॉइल स्पीड पूछा है। हमें क्वेश्चन में क्या दे रखा है? हमें क्वेश्चन में देता है that the muzzle velocity is u. अब इस बात को समझिए, बेसिकली हमें ये बोलता है कि ये बुलेट का वेलोसिटी यू है with respect to the gun. Basically यहाँ पे मजल जो है बेसिकली ये जो आपको एंड वाला पोर्शन है ना बैरल, इसको ही बोल रहे हैं यहाँ पे हम लोग, ठीक है। So basically u is the velocity of the bullet right, with respect to the gun after firing. तो बिल्कुल पिछले वाले जैसा ही है। अगर हम इसका वर्किंग देखें तो बुलेट का कुछ एक्चुअल स्पीड u1 है, गन का रिकॉइल स्पीड v है, राइट, और हमें फिर से वही चीज इस्तेमाल करना है, that is velocity of bullet with respect to gun is V B minus V G. हमें ये वी बी बाई जी जो है क्वेश्चन में देता है हमेशा, विच इज यू, ठीक है। और वी बी जो है वो यू वन है, वी जी जो है आपको माइनस वी होगा क्योंकि बैकवर्ड डायरेक्शन में है तो माइनस माइनस प्लस हो जाता है, तो इवेंचुअली आपको यू वन जो है वो यू माइनस वी, एग्जैक्टली पिछले जैसा ही सिचुएशन है। अब अगेन शुरुआत वाला momentum should be equal to बाद वाला Momentum. यहाँ पे भी Momentum क्यों कंजर्व्ड है? क्योंकि आपको बुलेट जो फायर हो रहा है वो अंदर में कुछ आपका इंटरनल स्प्रिंग मैकेनिज्म है, so right, so there is no net external force acting on the system, ठीक है। तो हम फिर से कह सकते हैं कि final momentum should be zero, why? Because initial momentum was zero. और अगर बाद वाला Momentum जीरो होना है, यानी गन का Momentum जो पीछे की तरफ है that should be equal in magnitude as the bullet का Momentum. आप यहाँ पे वही इक्वेशन दोबारा से लिखोगे, ये आपको गन का Momentum है, ये आपको बुलेट का Momentum है, यहाँ से आपको कैपिटल वी निकल के आ जाएगा। क्लियर है एकदम? चलिए आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं हम लोग यहाँ पे Explosion Concept का। सो Explosion Concept में यहाँ पे क्या है, हम लोग फिर से यहाँ पे एक सवाल, नॉट सवाल बट एक एग्जाम्पल के थ्रू देख रहे हैं। यहाँ पे आपके पास बेसिकली एक स्फेरिकल बॉडी है, तो अगर ये हमने स्फेरिकल बॉडी मान लिया है तो इसका सेंटर ऑफ मास आपको ज्योमेट्रिक सेंटर पे ही होगा। तो ये white dot basically centre of mass दिखा रहा है। अब इस स्फेरिकल बॉडी का मास स्मॉल एम है और ये बॉडी आपको राइट साइड जा रही है विद सम वेलोसिटी यू। अब ये जो आपको स्फेरिकल बॉडी है वो एक्सप्लोड कर जाती है। अब आप इसको एक बॉम्ब की तरह ट्रीट कर सकते हो, तो अंदर में आपको कोई इंटरनल केमिकल रिएक्शन हो रहा है जिसके कारण ये बॉम्ब जो है वो एक्सप्लोड कर गया। अब अगेन यहाँ पे वही कॉन्सेप्ट है कि इसके ऊपर एक्सटर्नल कोई नेट फोर्स नहीं है, जिस कारण से हम अगेन यहाँ पे Momentum Conservation लगा सकते हैं। Explosion due to the internal forces, so there is no net external force acting on the system. इसका मतलब है कि सिस्टम का Momentum कांस्टेंट होगा, यानी कि सिस्टम का सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी कांस्टेंट रहेगा। तो अगर ये दो टुकड़ों में डिवाइड हुआ है, दो से ज्यादा भी हो सकता है, लेकिन अगर ये दो टुकड़ों में डिवाइड हुआ है, एक का वेलोसिटी v1 है, एक का वेलोसिटी v2 है, ये दोनों भले ही अलग-अलग डायरेक्शन में जाए, लेकिन सेंटर ऑफ मास जो है वो जिस डायरेक्शन में था अभी भी सेंटर ऑफ मास उसी डायरेक्शन में मूव कर रहा है। ठीक है, इस सिचुएशन में अभी हम लोग ग्रेविटी को इग्नोर कर रहे हैं, there is no gravity anywhere, right. तो सेंटर ऑफ मास आपको हॉरिजॉन्टली जा रहा है। क्लियर है? एक तो ये वाला पॉइंट हो गया कि सेंटर ऑफ मास आपको वही पाथ पे फॉलो कर रहा है। दूसरा पॉइंट आपको यहाँ पे क्या है कि भैया अगर आपका Momentum Conservation है तो आप Momentum कंजर्व कीजिए। एक्सप्लोजन से पहले सिस्टम का Momentum क्या था, m इंटू यू वेक्टर, और एक्सप्लोजन के बाद m one v one vector plus m two v two vector.
क्लियर एकदम? अब यहाँ पे आप चाहो तो x में अलग Momentum कंजर्व कर सकते हो और y में अलग कर सकते हो, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे आपके सामने यहाँ पे एक स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। सवाल में आपसे कहता है कि आपके पास एक बॉम्ब है जिसका मास है थ्री के जी और उसका वेलोसिटी था ten metres per second. After explosion एक मास दो के जी का है, दूसरा वाला मास वन के जी का है and they are making an angle of 53 degree and 37 degree with the horizontal. तो हमसे ये वी वन और वी टू की वैल्यू पूछी जा रही है। अब यहाँ पे अगेन आप Momentum Conservation तो लगा सकते हो और आप यहाँ पे x में अलग लगाओ, राइट, वेक्टर क्वांटिटीज है तो आप इसको x में अलग डील करोगे और y में अलग डील करोगे, ठीक है। जब हम यहाँ पे x डायरेक्शन में Momentum कंजर्व करने जा रहे हैं तो शुरुआत में बॉम्ब का जो Momentum है वो तो x में ही है। We are taking x as horizontal and v as a vertical one, right. So x में Momentum कितना है, थ्री इंटू टेन थर्टी। अब बाद में जो आपका x में मोमो-, अ, में जो आपको Momentum है आपको उसका कंपोनेंट लेना है बेसिकली, राइट। सो वी वन का आपको हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट हो जाएगा वी वन कॉस फिफ्टी थ्री, तो उस तरीके से यहाँ पे आ जाएगा। ये आपको टू जो है वो मास है, right. Similarly v two cos thirty seven, right. तो ये आपको इक्वेशन नंबर वन हो गया। अब आप y में भी Momentum को कंजर्व कर सकते हो। शुरुआत में सिस्टम के पास तो y डायरेक्शन में कोई Momentum था ही नहीं, right. So initial momentum in y direction is zero, right. बाद में अगर आप ध्यान से देखें तो v1 sin 53 होगा, राइट, यहाँ पे, और ये v2 जो है उसका डाउनवर्ड डायरेक्शन में आने वाला है, तो हमने उसे नेगेटिव ले लिया है। अब यहाँ पे आपके पास इक्वेशन नंबर वन है, इक्वेशन नंबर टू है। Cos 53, cos 37, ये सारी वैल्यू आपको याद होनी चाहिए या फिर आपको सवाल में दे भी देगा। Cos 37 आपको कितना होता है, four by five, sin 37 is three by five and so on. आप जब वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट करोगे, you, uh, you will get v1 as nine meters per second and v2 as 24 meters per second. Clear एकदम? चलिए अब इसी को अगर हम लोग प्रोजेक्टाइल मोशन में लगा दें तो यहाँ पे आप सवाल के थ्रू ही देखिए, ये एक स्टैंडर्ड वैरायटी है और jee mains में ये आपको बिल्कुल आने लायक सवाल है। सवाल में हमसे क्या कहता है कि आपके पास एक प्रोजेक्टाइल है, इसका मास m है, इनिशियल वेलोसिटी u है एंड एंगल ऑफ प्रोजेक्शन जो है वो थीटा है। आपने इसे प्रोजेक्ट किया है, ये जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है। जब ये अपने टॉप मोस्ट पोजीशन पे था उस वक्त इस प्रोजेक्टाइल का या फिर इस बॉम्ब का जो वेलोसिटी होगा वो तो u cos theta ही होगा, टॉप मोस्ट में सिर्फ u cos theta ही होता है। अब जैसे ही वो टॉप पे पहुंचा वो फट गया। अब वो दो अलग-अलग पार्ट में फटा, एक m by थ्री मास का है और एक टू एम बाई थ्री मास का है। जो आपको हेवियर मास था वो इंस्टेंटेनियसली रेस्ट पे आ जाता है, यानी कि अब वो नीचे गिरने वाला है, फ्री फॉल होगा उसका। और जो दूसरा वाला मास है उसके पास कुछ वेलोसिटी होगी, राइट। हमसे सवाल में क्या पूछता है, find the distance of m by three from the origin, यानी कि ये जो m by थ्री जहां भी जाके गिरेगा, सपोज यहां पे गिरता है, राइट, तो ओरिजिन से उसकी क्या दूरी है। अब यहां पे आप कॉन्सेप्ट को समझिए।
जस्ट फटने से पहले और फटने के बाद Momentum कंजर्व कर सकते थे बेसिकली आप, यहाँ पे आपको एक्सप्लोजन ही हो रहा है, ठीक है। अच्छा, अगर आप Momentum कंजर्व कर सकते हैं यानी कि आपका सेंटर ऑफ मास का जो वेलोसिटी है वो फटने से पहले you cos theta था, ये जो आपका व्हाइट डॉट है ना वो सेंटर ऑफ मास दिखाया जा रहा है। तो फटने से पहले, एक्सप्लोड होने से पहले सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी अगर you cos theta था तो एक्सप्लोड होने के जस्ट बाद सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी you cos theta ही रहने वाला है, भले इसका और इसका कुछ भी हो जाए। तो फटने के जस्ट बाद, एक्सप्लोड होने के जस्ट बाद सेंटर ऑफ मास का वेलोसिटी you cos theta ही है, ठीक है। यानी कि सेंटर ऑफ मास वही पाथ कंटिन्यू रखेगा जो वो पहले रखने वाला था, क्योंकि ग्रेविटी तो है डाउनवर्ड डायरेक्शन में, तो वो सेंटर ऑफ मास को नीचे लेके आई जाएगी। तो जो पाथ पे वो प्रोजेक्टाइल रहने वाला था, सेंटर ऑफ मास, आप इस वाइट डॉट को देख सकते हो, सेंटर ऑफ मास वही एग्जैक्ट पाथ ट्रेस करेगा। क्लियर है एकदम? अब यहां पे एक कंडीशन मैं बता दूं पहले से ही, राइट। यहां पे ये एग्जैक्ट पाथ कंप्लीट तब कर पाएगा जब ये दोनों masses m by three and two m by three same time पे जमीन को टच करेंगे, ठीक है। तो आपके सामने जो सिचुएशन बनाया है, और jee mains लेवल तक यही सिचुएशन ही पूछा जाएगा, एडवांस लेवल पे आप जब जाओगे तो शायद कुछ और सिचुएशन क्रिएट किया जा सके जहां पे ये दोनों मासेस अलग-अलग टाइम पे जमीन पे पहुंचने वाले हो। अगर दोनों सेम टाइम पे जमीन पे पहुंचने वाले हैं, जो कि इस सिचुएशन में होने वाला है, क्योंकि इस वाले मास का इनिशियल स्पीड जीरो है और ये वाला मास आपको हॉरिजॉन्टल मूव करने वाला है, यानी कि दोनों को ही नीचे गिरने में जो टाइम लगेगा that is equal to under root two h by g, where h is this maximum height, ये वाली जो हाइट है। क्लियर एकदम? अगर दोनों सेम टाइम पे जमीन को टच करने वाला है तो centre of mass complete parabolic path cover करेगा। क्लियर एकदम? आप इसको एज अ कॉन्सेप्ट अभी ध्यान में रखें, ठीक है, क्योंकि अगर दोनों, ये दोनों जो ग्रीन मासेस है अगर अलग-अलग टाइम पे पहुंचेंगे, अगर कोई एक मास पहले पहुंच जाता है तो उसके ऊपर नॉर्मल लगना शुरू हो जाएगा, यानी कि सिस्टम पे एक और ग्रेविटी के अलावा एक और फोर्स आ जाएगा which will change the entire scenario, entire dynamics of centre of mass. Clear एकदम? अच्छा, खैर अगर यही वैरायटी है तो यहां पे हम बहुत इजीली एक काम कर सकते हैं। अब क्योंकि आपका सेंटर ऑफ मास तो यही है, which is what? Center of mass is basically at a distance from the origin, which is nothing but the range. Clear एकदम? ये आपको टू एम बाई थ्री है, तो हम तो जानते हैं ना कि टू एम बाई थ्री का सेंटर ऑफ मास से जो दूरी है that is nothing but half of the range. ये आपको बेसिकली आर बाई टू है। मान लेते हैं कि ये जो डिस्टेंस है वो आपको स्मॉल डी। अब हमने सेंटर ऑफ मास में टू पार्टिकल सिस्टम में एक बहुत अच्छा फॉर्मूला सीखा था, that is two m by three multiplied by R by two is equal to M by three multiplied by small d. आप जब ऐसा करोगे तो आपको डी निकल के आता है कैपिटल आर, और अगर आपका डी कैपिटल आर है, यहां से लेके यहां तक का जो डिस्टेंस है वही कैपिटल आर है, यानी कि जो आपका टोटल डिस्टेंस हो जाएगा of m by three from the origin that is going to be two R, right. और आपको आर कितना है वो तो हमारे पास फॉर्मूला है, हम यू और थीटा के टर्म्स में आर को लिख सकते थे, ठीक है। तो ये आपका हो गया फाइनल आंसर। चलते आगे बढ़े, चलिए अब यहाँ पे आपके पास एक और नेक्स्ट वैरायटी है जिसपे बहुत सवाल बनता है। तो यहाँ पे आपको कुछ वैरायटी दिखाया जाएगा। Bullet hitting Block या फिर कोई Bob हो, एक धागे से लटका हुआ एक पेंडुलम है और उसके Bob को बुलेट हिट करने वाला है। तो ऐसे वैरायटी में आपको दो इक्वेशन लिखना पड़ता है, एक हमेशा Momentum Conservation का और दूसरा एनर्जी Conservation का। तो ध्यान से आप इस एग्जाम्पल को देखिए, अगर आप कॉन्फिडेंट है तो आप इसको खुद से सॉल्व करें और फिर आके इसका वर्किंग को देखें। आपके पास यहाँ पे एक Block है, एक बुलेट है जिसका मास स्मॉल एम है और बुलेट का वेलोसिटी आप देख सकते हैं स्मॉल you है। अब ये बुलेट सवाल में क्या बोलता है, ये बुलेट जाता है इस Block के साथ टकराता है और इसमें एम्बेड कर जाता है, यानी इसके अंदर घुस के अंदर ही रहता है। क्लियर एकदम? अच्छा, हमसे पूछता है कि बताइए what is the maximum compression in the spring. तो यहां पे हो क्या रहा है, बुलेट जब इस Block को हिट करेगा, इसके अंदर जब एम्बेड भी हो जाएगा, तब बुलेट प्लस ये जो Block है उसका एक नया वेलोसिटी आएगा। उस वेलोसिटी के साथ ये पूरा जो Block है वो जाता है स्प्रिंग के साथ टकराता है और स्प्रिंग को कंप्रेस करता है, राइट। और ऐसा सवाल आपने वर्क एनर्जी में जरूर से किया होगा। ये Block जब स्प्रिंग को कंप्रेस करेगा तो Block ऐसा करते वक्त अपनी काइनेटिक एनर्जी को पूरा पूरा लूज कर देगा और वो काइनेटिक एनर्जी कन्वर्ट हो जाता है स्प्रिंग के पोटेंशियल एनर्जी में, because energy conserved है भैया। क्लियर एकदम? सबसे पहले हम लोग पता कर लेते हैं कि इस सिस्टम का, ये बुलेट जब इसके अंदर आके टिक गया है तो इस सिस्टम का वेलोसिटी कितना है। तो यहां पे हम लगा सकते हैं linear Momentum Conservation, right. Just before इस पूरे सिस्टम का जो Momentum है वो है small m into u, and just after system का जो Momentum है that is total mass into v. तो यहां से आपका वी निकल के आ गया और उसके बाद आपको लगाना है एनर्जी Conservation। इस पूरे सिस्टम ने काइनेटिक एनर्जी लूज कर दिया है और पोटेंशियल एनर्जी गेन किया है। So I can write loss in kinetic is equal to gain in potential. Kinetic कितना लूज किया है, so basically half m v square. आपके पास यहाँ पे वी भी है, आपके पास यहाँ पे टोटल मास भी है, is equal to this entire kinetic gets converted to energy of potential, so half k x square. आप यहाँ से एक्स सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। एक और वैरायटी देखिए, बहुत सवाल आता है इसके ऊपर। आपके सामने ये एक धागा है, ये आपको एक Bob है जिसका मास कैपिटल एम है और यहाँ पे आपको अगेन एक बुलेट है। फिर से हमसे कहता है कि बुलेट आता है, इसके साथ टकराता है, इसके अंदर एम्बेड हो जाता है, राइट।
अच्छा सर, अब ये बुलेट की वेलोसिटी आपको u है, तो अब क्या होने वाला है, ये बुलेट जब इससे टकराएगा तो इस सिस्टम के पास, इस, इस, इस ग्रीन वाले मास के पास एक वेलोसिटी आ जाएगी और उसके बाद ये जो मास है वो आपको इस तरीके से राइज करना शुरू करेगा। So basically vertical circular motion. अगर आपने हमारा सर्कुलर मोशन का वीडियो नहीं देखा है तो उसको भी जरूर से देखिए, वहां पे हमने सारे केसेस डिस्कस किए वर्टिकल सर्कुलर मोशन के। क्लियर एकदम? चलिए तो हम लोग इस केस को एनालाइज कर लेते हैं थोड़ा सा। अच्छा, तो नेक्स्ट स्टेप में क्या हो रहा है, ये बुलेट गया, इसके अंदर एम्बेड हो गया और इस पूरे सेटअप के पास एक वेलोसिटी v आ जाती है। तो इसके और इसके बीच में, right, this is your initial situation, this is the final situation, we can apply linear momentum conservation. So m into u is equal to total mass into velocity. यहां से आपका v निकल के आ गया। क्लियर एकदम? अब यहां पे भी भैया सिचुएशन बनता है, अगर धागे का लेंथ आपका L है, अगर ये v रूट फाइव जी एल के बराबर या उससे ज्यादा है तो आपको ये पूरा setup complete circular, vertical circular करेगा, ठीक है। लेकिन जनरली ऐसा होगा नहीं, आपको ये जो v है वो रूट टू जी एल से कम होता है। सवाल ऐसा ही बनाया जाएगा कि आपका ये जो v है वो रूट टू जी एल से कम हो, यानी कि ये जो सिस्टम है वो एक एंगल तक राइज करेगा और हमसे यही एंगुलर एम्पलीट्यूड क्वेश्चन में पूछता है, हमसे ये थीटा पूछता है, राइट। इसका डायरेक्ट फॉर्मूला भी होता है, अगर आपको वो याद है तो आप उसको अप्लाई करें, या फिर आप यहाँ पे डायरेक्टली एनर्जी कंजर्वेशन लगाए, आपका इजीली सवाल क्रैक हो जाएगा। ये जो आपको मास है वो बेसिकली एक वर्टिकल हाइट गेन किया है, ये जो वर्टिकल हाइट है, so it has gained gravitational potential energy at the cost of kinetic energy. पूरा का पूरा काइनेटिक जो है वो खो बैठा है। So loss in kinetic is equal to gain in gravitational potential. और कितना हाइट गेन किया है तो भैया L into one minus cos theta, ये आप यहाँ पे मैथमेटिकली देख सकते हो। We have already discussed these things in vertical circular motion. Clear एकदम? तो भैया ये वैरायटी भी आता है सवाल एग्जाम में। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग बात करते हैं हम लोग block moving over another block. अब अगेन ये एक ऐसा सिचुएशन है जहां पे आपको फिर से दो ही इक्वेशन का इस्तेमाल करना पड़ता है। One is your momentum conservation and another one is your energy conservation. सवाल में हमसे क्या बोलता है, आपके पास एक ये बड़ा वाला वेज है एम टू मास का, राइट, ये वाला एक ब्लॉक है एम वन मास का और इसका जो वेलोसिटी है वो यू है। शुरुआत में ये जो बड़ा वाला वेज है वो रेस्ट पे है और कहीं पे भी कोई फ्रिक्शन नहीं है, ना ही ग्राउंड पे है ना ही यहाँ पे है, ठीक है। अच्छा, अब हमसे सवाल में क्या बोलता है कि आपने जब इसको एक you velocity देके छोड़ दिया है तो बताइए ये जो आपका येलो वाला ब्लॉक है वो मैक्सिमम कितना हाइट अचीव करने वाला है इस वेज के ऊपर, ठीक है। अज्यूमिंग कि ये जो वेज का वर्टिकल लेंथ है वो सफिशिएंट है।
अब समझिए बात को, पहले तो हमको समझना होगा कि इस वेज के साथ क्या होने वाला है। तो आप ध्यान से अगर देखें, जैसे ही ये ब्लॉक आपको इस कर्व्ड पोर्शन पे पहुंचेगा, राइट, तो ये ब्लॉक जो है इस वेज पे नॉर्मल ऐसे लगाएगा और ये वेज आपको ब्लॉक पे नॉर्मल ऊपर की तरफ लगाएगा ऐसा। अब ये जो नॉर्मल है इसका एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा, right, which will basically move this wedge in the rightward direction. तो एक बात तो क्लियर है कि जब ये आपको ब्लॉक ऊपर चढ़ रहा था तो आपको ये ब्लॉक के साथ साथ ये वेज भी राइट साइड जा रहा है। क्लियर है एकदम? अच्छा, अगर आप ध्यान से देखें, if we take this block and wedge as our system, तो हम ये बहुत गारंटी तरीके से कह सकते हैं कि ये नॉर्मल जो है वो इंटरनल हो जाने वाला है। आप देख सकते हैं ना, ये नॉर्मल ये नॉर्मल आपस में हो गया कैंसिल आउट। सो इस पूरे सिस्टम पे एक ही एक्सटर्नल फोर्स लगने वाला है, that is M G, gravity, M G force on this block. ठीक है, इसका मतलब सिस्टम पे वर्टिकल डायरेक्शन में तो एक एक्सटर्नल फोर्स है एम जी, लेकिन हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में सिस्टम पे कोई भी नेट फोर्स नहीं है। यानी कि हम कह सकते हैं कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में तो भैया Momentum Conservation है, लेकिन वर्टिकल डायरेक्शन में नहीं है। क्लियर एकदम? अच्छा, अब यहां से एक स्टेप और आगे बढ़ते हैं। अब आपको ये ब्लॉक और ऊपर चढ़ता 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 है और मान लेते हैं ये आपको एच हाइट तक चढ़ पाया, यानी कि इस ब्लॉक का वाई डायरेक्शन में स्पीड जीरो हो गया है। भैया स्पीड वाई डायरेक्शन में जीरो हुआ है तभी तो ये और ऊपर नहीं जा पा रहा है। ठीक है, लेकिन आपको ये जो पूरा सेटअप है, सिस्टम है, वो आपको राइट साइड जा रहा है विद सम वी एक्स वेलोसिटी। तो अब आप इसको अपना फाइनल सिचुएशन लेंगे, इसे आप अपना इनिशियल सिचुएशन लेंगे और आप Momentum Conservation and energy conservation का इक्वेशन लिखेंगे। अगर हम बात करें यहाँ पे Momentum Conservation की, तो भैया एक्स में Momentum आपका कंजर्व्ड है, यानी कि initial momentum which is m one into u is equal to final momentum which is total mass multiplied by horizontal velocity. तो यहां से आपको वी एक्स निकल के आ जाएगा। और अगर हम लोग यहाँ पे बात करें एनर्जी कंजर्वेशन की, तो इस ब्लॉक ने, जब ये ब्लॉक आपको ऊपर चढ़ा है एच हाइट तक, तो इस ब्लॉक ने एक ग्रेविटेशनल एनर्जी गेन किया है। तो भैया अपने आप तो गेन कर नहीं लेगा, अगर ग्रेविटेशनल एनर्जी गेन हुआ है तो कुछ खोया भी होगा। क्या खोया है? Kinetic energy. So we can say that gain in potential energy is equal to loss in kinetic energy of the system. इस पूरे सिस्टम पे हम लोग लगा रहे हैं energy conservation. So what is the gain? That is your M one G H. यहाँ पे स्मॉल एच की जगह ये कैपिटल एच ही होगा, right. This is equal to loss in kinetic. तो शुरुआत में सिस्टम का काइनेटिक एनर्जी क्या है? Half M one U square minus बाद में सिस्टम का क्या है kinetic energy, that is your half total mass multiplied by V x square.
क्लियर है एकदम? चलिए आगे बढ़ते हैं। और अच्छा, अगर किसी को इसी वैरायटी पे एक और सवाल प्रैक्टिस करना है, ये सवाल बेसिकली आपको एच सी वर्मा वॉल्यूम 1 का सवाल है, question number 61, and this is a very good level question. ठीक है, अगर आप एडवांस को एस्पायर कर रहे हो तो ये सवाल आपके लिए बहुत रेलेवेंट है, और अगर आपको मेंस में एक अच्छा रैंक लाना है तब भी ये सवाल आपके लिए रेलेवेंट है। इसको आप ट्राई करें, और इसका जो वीडियो सोल्यूशन है वो भी हमारे चैनल पे है, एनिमेशन के साथ है। इस लिंक पे आप जब क्लिक करेंगे तो वो वीडियो खुल जाएगा। क्लियर एकदम? चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग और बात करते हैं अपना जो नाइन्थ टॉपिक है, that is your two block spring system. ठीक है, अच्छा, अगर हम लोग एडवांस की बात करें तो ये जो आ, सवाल है, ये जो वैरायटी है वो तो वहां पे एप्लीकेबल है, लेकिन jee mains में 2021 से पहले तक उतना ज़्यादा रेलेवेंट नहीं था। 2021 में इसके ऊपर एक सवाल पूछ लिया गया, एक्चुअली यही वैरायटी आपको पूछ लिया गया। ठीक है, तो हम लोग इस वैरायटी को सॉल्व करेंगे दो तरीके से। एक जो है आपका नॉर्मल तरीका है, स्टैंडर्ड तरीका है, और दूसरा तरीका वो है जो कि काफ़ी बच्चे शायद इस वीडियो में मुझसे एक्सपेक्ट कर रहे हैं, that is the reduced mass, reduced mass concept. हम लोग यहाँ पे Reduced Mass Concept को तो डिराइव नहीं करेंगे, लेकिन उसको यूज करके सवाल को जरूर से सॉल्व करेंगे। ठीक है, अच्छा, सवाल में हमसे क्या पूछता है, आपके पास यहाँ पे दो ब्लॉक है, ये आपको स्प्रिंग है, स्प्रिंग कांस्टेंट के है। शुरुआत में आपका स्प्रिंग जो है वो नेचुरल लेंथ में है, ये वाला मास 2m है, ये वाला मास m है। ठीक है, हमने एक यहाँ पे सवाल क्रिएट कर दिया आपके लिए। आपने इस वाले मास को राइट साइड एक u velocity देके छोड़ दिया है, there is no friction anywhere. ठीक है, हमसे पूछता है बताइए what is the maximum compression in the spring, इस स्प्रिंग में मैक्सिमम कंप्रेशन कितना आया होगा। सबसे पहले इस सवाल को अगर आपको नॉर्मल तरीके से भी सॉल्व करना है तो आपको यह समझना होगा कि भैया जब मैक्सिमम कंप्रेशन आया है उस समय ऐसी क्या खास बात हुई है इस सिस्टम में। अगर आप ध्यान से देखें, जब ये ब्लॉक आपको आगे बढ़ता है, जब ये ब्लॉक आपको आगे मूव करेगा तो वो स्प्रिंग को कंप्रेस करेगा। जब स्प्रिंग कंप्रेस्ड होता है तो वो आउटवर्ड डायरेक्शन में, वो आउटवर्ड डायरेक्शन में, वो बाहरी डायरेक्शन में फोर्स लगाता है। तो जैसे ही ये स्प्रिंग आपको कंप्रेस होगा वो इस 2m मास को राइट साइड पुश करेगा, तो ये 2m मास का जो स्पीड है, जो वेलोसिटी है, वो राइट डायरेक्शन में इंक्रीज होना चालू हो जाएगा। क्लियर है एकदम? अच्छा, अब ये जो स्प्रिंग है वो कब तक कंप्रेस होता रहेगा? ये स्प्रिंग तब तक कंप्रेस होता रहेगा जब तक पीछे वाले का वेलोसिटी आगे वाले से ज्यादा है। आप बात समझ रहे हो ना? अगर पीछे वाले का वेलोसिटी मान लीजिए 5 है और आगे वाले का 3 है, यानी कि पीछे वाला आगे वाले को 2 के वेलोसिटी से अप्रोच कर रहा है, तो तब भी स्प्रिंग कंप्रेस हो रहा है इसका मतलब। So what is the moment, what is the condition when the spring is maximum compressed? उस मोमेंट पे जब आपका स्प्रिंग मैक्सिमम कंप्रेस्ड है तब दोनों ब्लॉक का वेलोसिटी एक्चुअली में सेम हो चुका होगा, सेम हो चुका होगा। And that is the master stroke while solving this question.
जब आपका स्प्रिंग में एक मैक्सिमम कंप्रेशन आया है जिसे हम x मान लेते हैं, उस मोमेंट पे दोनों ब्लॉक्स का जो वेलोसिटी है वो सेम होगा, मान लेते हैं वो v है। एक बार आपने इस बात को डिड्यूस कर लिया है, उसके बाद आपका सिचुएशन बड़ा ईजी सा है। अगर आप ध्यान से देखें, हम हम लोग यहाँ पे दोनों ब्लॉक्स को एज ए सिस्टम ट्रीट करने वाले हैं, तो आप देख सकते हैं ये जो स्प्रिंग है इस ब्लॉक पे भी राइट साइड लगाएगा के एक्स, इस ब्लॉक पे लेफ्ट साइड लगाएगा के एक्स, तो पूरे सिस्टम पे तो भैया नेट फोर्स जीरो है आज भी हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। इसका मतलब हम लोग Momentum कंजर्व यहाँ पे कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या बोलेंगे, m into u is equal to m into v plus two m into v, right. तो ये हमारा हो गया Momentum Conservation का इक्वेशन। यहां से हमको v पता चल गया, that is your u by three. इसके बाद क्या, energy conservation, energy conservation, right. तो शुरुआत में इस पूरे सिस्टम के पास सिर्फ काइनेटिक एनर्जी है which is your half m u square, और बाद में सिस्टम के पास काइनेटिक के साथ साथ स्प्रिंग क्योंकि कंप्रेस हुआ था तो पोटेंशियल एनर्जी भी है। तो यहां पे हम इजीली कह सकते हैं कि total initial energy which is your half m u square should be equal to total final energy which is the kinetic plus potential. तो यहां से आपका, यहां से आपका एक्स सॉल्व हो जाएगा। ये जो v की वैल्यू है उसको उठा के यहां पे डाल दो और आपका x सॉल्व होके इतना आंसर आ जाएगा। So you have to go through two equations, this understanding just to crack this answer, ठीक है। तो ये तो इसका हो गया जनरल मेथड। अब दूसरा मेथड होता है Reduced Mass, राइट। तो यहाँ पे सिंपली आप कॉन्सेप्ट को देख ले कि कैसे अप्लाई हो रहा है और इसको ही फॉलो करें अपने सवालों में, ठीक है। तो यहाँ पे इस पूरे सेटअप को बेसिकली आप इस सेटअप से रिप-, से रिप्लेस कर सकते हो ऐसे सवाल को सॉल्व करने के लिए। इन दोनों ब्लॉक्स के जगह हम लोग यहाँ पे एक सिंगल ब्लॉक लगा रहे हैं जिसका मास को हम लोग कहते हैं Reduced Mass. इस Reduced Mass का फॉर्मूला होता है दोनों मास का प्रोडक्ट अपॉन दोनों मास का समेशन, ठीक है। अच्छा, स्प्रिंग कांस्टेंट को के ही रखेंगे। ये जो आपको यहाँ पे वेलोसिटी होगा that is basically the relative velocity between the velocities of the two blocks. अब इस सिचुएशन में ये वाला ब्लॉक क्योंकि रेस्ट पे था तो रिलेटिव वेलोसिटी u के ही बराबर है, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली अब हम लोग सीधे once you have done this you can directly go for energy conservation. ये ब्लॉक आपको राइट साइड जाएगा, स्प्रिंग को कंप्रेस करेगा, so we can write loss in kinetic energy of the block is equal to gain in potential energy of the spring, right. Spring आपको जो मैक्सिमम कंप्रेस हुआ है एक्स से, सो हाफ ये मास है, ये वेलोसिटी का square is equal to half k x square. Reduced mass की जगह हम लोग ये लिख देंगे और we relative की जगह हम लोग यू लिखेंगे। आप जब इसको सॉल्व करोगे आपको एक बारी में एक्स वही आंसर निकल के आएगा। क्लियर है एकदम? चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम लोग टेंथ नंबर पॉइंट की।
अच्छा, अब धीरे धीरे हम लोग यहाँ पे कोलिजन में एंटर करने जा रहे हैं। आप सभी को पता है कि कोलिजन क्या होता है, दो बॉडी आता है आपस में टकराता है, राइट। और जब वो टकराता है तो वहां पे जो इंपैक्ट होता है वो बेसिकली नॉर्मल फोर्स है। और पूरे सिस्टम पे अगर हम लोग देखें, दो बॉडी अगर आपस में टकरा रहा है तो एक बॉडी दूसरे पे नॉर्मल लगाएगा तो दूसरा बॉडी पहले पे नॉर्मल लगाएगा। आपको वहां पे भी नेट फोर्स जीरो है तो Momentum कंजर्व ही करते हैं, ठीक है। तो उसी का एक एक्सटेंशन है। लेकिन Collision भी आपको यहाँ पे दो वैरायटी का होता है, एक होता है आपको Head-on Collision और दूसरा आपको होता है Oblique Collision। तो कब Head-on होएगा कब ओब्लिक होएगा, इसको समझने के लिए दो टर्म समझना पड़ेगा। पहला होता है लाइन ऑफ मोशन और दूसरा अपना होता है लाइन ऑफ इंपैक्ट। अब सर ये लाइन ऑफ मोशन क्या होता है? तो भैया आपका पार्टिकल जिस डायरेक्शन में मूव कर रहा है उसको बोलते हैं लाइन ऑफ मोशन। बेसिकली उसके वेलोसिटी की डायरेक्शन को कहते हैं लाइन ऑफ मोशन। और लाइन ऑफ इंपैक्ट क्या होता है? जब दो पार्टिकल आपस में टकराता है तो नॉर्मल जिस डायरेक्शन में लगता है उसे हम कहते हैं लाइन ऑफ इंपैक्ट। अगर लाइन ऑफ मोशन और line of impact same direction में है तो वो आपको होता है Head-on Collision। और अगर दोनों अलग-अलग डायरेक्शन में है, लाइन ऑफ मोशन और लाइन ऑफ इंपैक्ट के बीच में कोई एंगल है तो उसे कहते हैं हम लोग Oblique Collision। एग्जाम्पल के तौर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये आगे वाला बॉल रेस्ट पे मान लीजिए, ये पीछे वाला आपको जा रहा है right side with some velocity. So जिस डायरेक्शन में ये ट्रैवल कर रहा है उसी को हम कहेंगे यहाँ पे लाइन ऑफ मोशन। जब ये दोनों आपस में टकराता है तो पीछे वाला आगे वाले पे नॉर्मल लगाएगा और आगे वाला पीछे वाले पे नॉर्मल लगाएगा। तो ये जो नॉर्मल का जो डायरेक्शन है, अगर आप ध्यान से देखें, ये डायरेक्शन और ये डायरेक्शन बेसिकली सेम ही था। अगर ऐसा है तो ये आपको Head-on Collision है। लेकिन अगर सिचुएशन कुछ ऐसा है, अगर आप यहां पे ध्यान से देखिए, जब ये व्हाइट वाला बॉल आके येलो वाले से टकराएगा तो इस सिचुएशन में नॉर्मल कुछ ऐसे लगेगा। अब ये आपको हो जाएगा लाइन ऑफ इंपैक्ट। आप यहां पे क्लियरली देख सकते हैं कि लाइन ऑफ इंपैक्ट जो है वो लाइन ऑफ मोशन के साथ अलाइंड नहीं है, अलग-अलग डायरेक्शन में है। तो ये आपको हो गया है Oblique Collision, ठीक है। तो ये आपको कुछ फंडामेंटल कॉन्सेप्ट्स है जो कि आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो पता कीजिए, देखिए इसको, समझिए इसको, right. Our revision videos are very much sufficient, right, to capture all sorts of concept. फिर हम लोग बात कर लेते हैं इंपल्स के बारे में, ठीक है। इंपल्स जो है उसका सिंबल कैपिटल जे होता है and this is nothing but basically change in Momentum. आप एक बॉडी पे फोर्स एफ लगाते हो for some time interval T one से लेकर टी टू, तो उस एफ फोर्स के कारण बॉडी का Momentum चेंज होता है। तो उस चेंज इन Momentum को ही बेसिकली इंपल्स कहा जाता है, ठीक है। आपके पास फॉर्मूला होता है force is equal to DP by D T. आप इसको जब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हो तो आपको निकल के आता है DP is equal to F D T.
अगर हम दोनों तरफ इंटीग्रेट करें तो वहां पे दो सिचुएशन बनता है। क्या क्या तो आपकी बॉडी पे लगने वाला फोर्स कांस्टेंट है। अगर फोर्स कांस्टेंट है तो हम यहाँ पे डायरेक्टली लिख सकते हैं आफ्टर इंटीग्रेटिंग दिस आपको लेफ्ट साइड मिलेगा सिंपली चेंज इन Momentum और राइट साइड मिलेगा that constant force multiplied by change in time. लेकिन अगर आपका फोर्स एक टाइम का फंक्शन है, टाइम के साथ वेरी कर रहा है, तो उस सिचुएशन में आपको यहाँ पे प्रॉपर तरीके से इंटीग्रेट करना होगा, टी वन से लेकर टी टू आपको लिमिट लगाना होगा, and then you will get change in momentum which is nothing but impulse. अब एक बारी आपने ये इंटीग्रेशन का फॉर्मूला देख लिया तो आपके दिमाग की घंटी बजनी चाहिए कि इसका मतलब सर ये है कि अगर हमको कभी भी फोर्स वर्सेस टाइम का ग्राफ दे दे तो उस ग्राफ के नीचे जो कर्व होगा, सॉरी एरिया होगा, that area under the curve is going to be simply change in momentum. तो कभी-कभी आपको ऐसा सवाल भी डायरेक्टली पूछा जा सकता है, आपको एक ग्राफ दे देगा, आपसे चेंज इन Momentum पूछा जाएगा या फिर आपको इंपल्स पूछा जाएगा। So impulse is nothing but area under the curve. Clear है एकदम? अच्छा, अब यहाँ पे एक और बात को समझ ले, इंपल्सिव फोर्स किसे कहते हैं? तो ये आपको वर्ड ही अपने आप में समझ में आ रहा होगा, इंपल्सिव यानी कि एक बड़े मैग्नीट्यूड का फोर्स जो कि बहुत छोटे से टाइम इंटरवल के लिए लगता है, ठीक है। इंपल्सिव फोर्स जो होता है वही आपको एक सिग्निफिकेंट Momentum चेंज लाने के लिए कंट्रीब्यूट करता है। अगर कोई फोर्स इंपल्सिव है तो वो बॉडी के Momentum में चेंज लाएगा, राइट। जब भी आपका कोलिजन होता है, जब भी आपको दो बॉडी आके आपस में टकराती है, तो वो जो नॉर्मल फोर्स है ना, वो आपको बेसिकली इंपल्सिव फोर्स है, क्योंकि वो बहुत छोटे से टाइम के लिए लगता है। आप जब किसी बॉल को दीवार पे पटकते हो तो वो दीवार के साथ बहुत कम टाइम के लिए इंटरैक्ट करता है, राइट, फॉर मिली सेकेंड्स, राइट, और वो फोर्स की वैल्यू बहुत बड़ी होती है। समझ में आ रहा है? तो वो जो आपको इंपैक्ट फोर्स होता है, वो जो नॉर्मल फोर्स आपके बॉल पे लगती है वो आपको इंपल्सिव फोर्स है। लेकिन जो आपके बॉल पे एमजी लग रहा होता है, एम इंटू जी, वो आपको नॉन इंपल्सिव है, राइट, वो आपको नॉन इंपल्सिव है। सो एक नॉन इंपल्सिव फोर्स जो होता है वो आपको Momentum में कोई चेंज नहीं लाता है, हम उसे नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो इसीलिए आपको जब भी Collision होगा हम लोग सिर्फ इंपल्सिव फोर्स को ही कंसिडर करेंगे अपने इक्वेशंस में, लेकिन हम लोग नॉन इंपल्सिव फोर्स जैसे कि एमजी है उसे नहीं कंसिडर करते हैं, ठीक है। ये सब आपको बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है अगर आपको एडवांस लेवल पे बहुत अच्छा करना है। क्लियर एकदम? अच्छा, मेंस लेवल की बात करें तो आपको डायरेक्टली यहाँ पे जो आपका चेंज इन Momentum होता है उसका फॉर्मूला आपको समझ में आना चाहिए, ठीक है एकदम। अच्छा, अब ये जो अपना टॉपिक है ना Coefficient of Restitution, इसके फॉर्मूले को लेके काफी ज्यादा मिसकंसेप्शन भी रहता है, ठीक है। तो ध्यान से मेरी बातों को सुनिएगा, काफी डिटेल तरीके में आपको यहाँ पे समझाया जाएगा।
ई का जो एक्चुअल फॉर्मूला होता है that is velocity of separation of point of contact divided by velocity of approach of point of contact. और ये जो आपको वेलोसिटीज होती है वो आपको along the line of impact होती है, यानी कि नॉर्मल के डायरेक्शन वाली वेलोसिटीज, राइट। अब ये, इसका importance velocity along the line of impact, इसका इंपॉर्टेंस तो आपको दो तीन स्लाइड बाद ही समझा दिया जाएगा, लेकिन जो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट का इंपॉर्टेंस है ये आपको समझ में आएगा रोटेशन के जब हम लोग कॉन्सेप्ट कर रहे होंगे। क्लियर है एकदम? अच्छा, अब ई का जो वैल्यू होता है वो आपको जीरो से लेके वन तक वेरी करता है। अगर ई की वैल्यू वन है यानी कि जो आपको कोलिजन होने वाला है, इंपैक्ट होने वाला है, वो आपको प्योर इलास्टिक कोलिजन होने वाला है। अगर ई की वैल्यू जीरो है यानी कि इनइलास्टिक कोलिजन है, और अगर जीरो से वन के बीच में है तो वो आपको पार्शियली इलास्टिक कोलिजन है। आप यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं, आपके सामने यहाँ पे एक बॉल है जिसका स्पीड you one है, आगे वाले का you to है, और अगर you one you to से ज़्यादा है तो डेफिनेटली दोनों के बीच में इंपैक्ट होगा। तो जब आपको इंपैक्ट होगा दोनों एक दूसरे पे नॉर्मल लगा रहे होंगे, हालांकि ये आपको एक इंपल्सिव फोर्स है इस समय, और इंपैक्ट के बाद पीछे वाले की वेलोसिटी we one है, आगे वाले की we to है, आगे वाले का ज़्यादा होगा we one से। क्लियर एकदम? जब आपको यहाँ पे इंपैक्ट होता है, right, at the point of contact, जब यहाँ पे आपको इंपैक्ट हो रहा होता है तो ये जो कॉन्टैक्ट सरफेस है ना वो बेसिकली आपको थोड़ा सा डिफॉर्म कर जाता है। अगर वो डिफॉर्मेशन परमानेंट हो जाए तो वो आपको कहलाता है इनइलास्टिक Collision, यानी कि उस सिचुएशन में सिस्टम में मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी लॉस हुआ है, वो लॉस आपको बेसिकली इस डिफॉर्मेशन को करने में चला गया, राइट। अगर आपको ये डिफॉर्मेशन दोबारा से कंप्लीटली रिफॉर्म हो जाता है, जो भी डिफॉर्मेशन आया था वो आपको कंप्लीटली गायब हो जाता है, तो वैसे कोलिजन को हम लोग यहाँ पे कहते हैं परफेक्टली इलास्टिक Collision। और अगर आपको थोड़ा सा डिफॉर्मेशन रह जाता है, थोड़ा सा रिफॉर्म हो जाता है, तो उसे हम यहाँ पे कहते हैं पार्शियली इलास्टिक Collision। क्लियर एकदम? अब बेसिकली हमें इस फॉर्मूले को लगाना आना चाहिए, इसके ऊपर भी बच्चों को डाउट रहता है, कंफ्यूजन रहता है, तो ध्यान से यहाँ पे आप एग्जाम्पल को देखिए, ठीक है एकदम। तो आपके सामने यहाँ पे एक बॉल है जिसका वेलोसिटी है फोर मीटर्स पर सेकेंड, आगे वाले का टू है, आफ्टर द Collision पीछे वाले का तीन है और आगे वाले का आपको चार है। क्लियर एकदम? तो अगर हम लोग यहाँ पे ई के फॉर्मूले की बात करें तो न्यूमरेटर में क्या है, वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन, किस रेट से सेपरेट हो रहा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बेसिकली आपको रिलेटिव वेलोसिटी लिखना है इनके बीच का, which is four minus three, right, and velocity of approach, तो इनके बीच का रिलेटिव वेलोसिटी कितना हो जाएगा, four minus two, right, same direction में है तो आपको सब्ट्रैक्ट करना होता है, तो ये आपको आ गया वन बाई टू। एक और एग्जांपल देखिए, यहाँ पे आपको दोनों बॉल एक दूसरे की तरफ आ रहा है, आफ्टर इंपैक्ट इसका तीन हो जाता है और इसका पांच हो जाता है। So what is velocity of separation, five minus three, but what is velocity of approach, right, किस रेट से दोनों एक, एक दूसरे को अप्रोच कर रहा है, what is the relative velocity. जब दोनों अपोजिट डायरेक्शन में होता है तो आप ऐड करते हो, सो फोर प्लस वन, यहाँ पे हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड लाना होता है, तो आपको आ गया टू बाई फाइव। इस तरीके से आपको ई लिखने का कॉन्फिडेंस होना चाहिए। क्लियर है एकदम?
अच्छा, यहाँ पे जो आपको सबसे पहला स्टैंडर्ड वैरायटी बनता है यानी कि collision with the floor, right. Suppose कीजिए आपके पास एक बॉल है, आपने उसको सिंपली ड्रॉप कर दिया, बॉल की इनिशियल स्पीड u है, वो h1 हाइट फॉल करता हुआ फ्लोर से इंपैक्ट करने वाला है। जस्ट टकराने से पहले मान लीजिए बॉल की जो वेलोसिटी है वो v1 है, हालांकि हम इस v1 को सॉल्व कर सकते हैं, ये v1 आपको आने वाला है under root two g h one, right, from the concept of kinematics, right. Just after the collision ball का वेलोसिटी v2 हो जाता है। क्लियर है एकदम? तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले अगर E का इक्वेशन लगाए, यहाँ पे आपको दो बॉडीज कौन-कौन सी है, बॉल एंड द फ्लोर। तो फ्लोर तो आपको हमेशा से रेस्ट पे ही है। तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखिए, E is equal to what, numerator में अपना होता था वेलोसिटी ऑफ सेपरेशन, सो वो तो बेसिकली v2 ही है, and what is velocity of approach, वो आपको v1 है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको v2 आएगा E into v1। तो इस बात को याद कर लीजिए कि जब दीवार से, जमीन से टकराता है बॉल, राइट, तो जो ये v2 होगा that is going to be E times v1, E times v1। Clear है एकदम? अच्छा, ये तो आपको हो गया v2 की वैल्यू। अब इस v2 वेलोसिटी के साथ ये बॉल कुछ h2 हाइट गेन करेगा। ये h1 के बराबर तो नहीं होने वाला है क्योंकि आपको यहाँ पे हमने कुछ E कंसिडर किया है, यानी कि थोड़ा सा काइनेटिक एनर्जी लॉस हुआ था ड्यूरिंग द इम्पैक्ट, राइट, यानी v1 v2 के बराबर तो है नहीं, तो सेम हाइट नहीं गेन करेगा, हमें ये h2 हाइट चाहिए। तो h2 को अगर हम काइनेमेटिक्स के फॉर्मूले से सॉल्व करें तो h2 आपको हो जाता है v square by two g, right, v square by two g, and what is v2? v2 है आपको e into v1। तो यहाँ पे हमने पुट करा और v1 की वैल्यू कितनी है, इतना है। आप जब इस वैल्यू को भी यहाँ पे डालोगे तो आपको ये निकल के आएगा e स्क्वायर एच वन। तो आप इस चीज को भी याद रख सकते हो, दैट इज अगर वो h1 हाइट फॉल किया था तो जो वो हाइट गेन करेगा that is h2, that h2 is going to be पिछले वाले हाइट का E square times, E square times, ठीक है। तो वेलोसिटी होता है ए टाइम्स और हाइट होता है ई स्क्वायर टाइम्स। इसी कॉन्सेप्ट पे बेस्ड jee mains में 2021 में बहुत इंटरेस्टिंग सवाल पूछ लिया गया था, जहां पे बेसिकली ये बॉल जो है वो आपको ऊपर नीचे ऊपर नीचे बाउंस करता रहेगा और हर बाउंस के बाद उसका जो हाइट है वो कम होता रहेगा, यानी कि बहुत टाइम बाद वो कंप्लीट रेस्ट पे आएगा। उसी के ऊपर हमसे एक सवाल पूछा गया था और आप इस सवाल को ज़रूर से सॉल्व कर रहे हैं। ये सवाल आपको jee mains 2021 मार्च अटेम्प्ट में पूछा गया था। हमने इसका भी सोल्यूशन अपलोड किया हुआ है हमारे पीवाईक्यू सीरीज में, राइट। इस, इस, ये सवाल जिस वीडियो में है उस वीडियो का लिंक ये रहा, आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर 4 है दिस क्वेश्चन, ठीक है। तो आप खुद से अटेम्प्ट करें और फिर जाके इसका सोल्यूशन देख सकते हैं। Very interesting question based on this concept along with some mathematical concept as well, right.
चलिए, अब ये जो आपको कोलिजन है ये आपको Head-on Collision है, यहाँ पे बॉल सीधा सीधा ज़मीन पे गिरने वाला है। लेकिन अगर आपने एक बॉल को टेढ़े तरीके से फेंका है, यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, ये जो आपको डॉटेड लाइन है that is nothing but the line of what, motion. ये आपको भैया लाइन ऑफ मोशन है, लेकिन जैसे ही ये फ्लोर से टकराता है नॉर्मल इस बॉल पे ऊपर लगेगा, तो ये नॉर्मल और ये line of motion, line of impact ये रहा, लाइन ऑफ मोशन ये रहा, दोनों के बीच में एक एंगल है, यानी कि आपको एक ओब्लिक Collision का एग्जांपल है। पहली बात तो ये रही, क्लियर एकदम। अच्छा, अब ये बॉल जो है आपको आएगा, राइट, और इस तरीके से टकरा के लौट रहा है with some velocity v। Initial angle जो, uh, with the vertical, rather with the normal is theta and final is phi. Clear एकदम। <clears throat> अच्छा, अब जस्ट जमीन से टकराने से पहले बॉल की वेलोसिटी u है और जस्ट टकराने के बाद बॉल की वेलोसिटी v है। इस u का अगर हम लोग हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट ले तो वो आपको हो जाएगा u sin theta and u cos theta। आप इसको इजीली देख सकते हैं, ये एंगल अगर थीटा है तो ये वाला एंगल भी आपको थीटा होगा, तो ये u cos theta, ये u sin theta। Similarly ये वाला v cos phi and ये वाला v sin phi। अगर आप ध्यान से देखें तो ये नॉर्मल आपको इस डायरेक्शन में है, इस बॉल पे जो इंपैक्ट नॉर्मल है वो इस डायरेक्शन में है। This normal is only able to change the velocity in this vertical direction, यानी कि जो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन की वेलोसिटी थी बॉल की वो नहीं चेंज हुई होगी। ये सब आपको कॉन्सेप्चुअल बात है, यानी कि u sin theta और v sin phi बराबर रहा होगा, ठीक है। तो हॉरिजॉन्टल वेलोसिटी तो बदली नहीं है, हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में Momentum बदला नहीं है, Momentum आपको बॉल का बदलेगा इस नॉर्मल के along, right. u cos theta पलट के v cos phi हो गया है, ठीक है। अब हमसे यहाँ पे अलग-अलग सिचुएशन बन सकता है। हमसे यहाँ पे सबसे पहला सिचुएशन बन सकता है कि अगर आपका जो Collision है वो परफेक्टली इलास्टिक है तो क्या होगा। अगर आपका Collision परफेक्टली इलास्टिक है तो ये जो u है और ये जो v है आपस में बराबर रहेंगे, और ये जो थीटा है और ये जो फाई है वो भी आपस में बराबर रहेंगे, राइट। अगर आपने रेज वाला टॉपिक पढ़ा है, ऑप्टिक्स पढ़ा है, जहां पे angle of, uh, reflection is equal to angle of incidence, तो ये कुछ वैसा ही बात हो गया है। थीटा और फाई आपको बराबर होगा और ये v आपको u के बराबर होगा। लेकिन अगर आपको ये e की वैल्यू 0 और 1 के बीच में है, वैसे सिचुएशन में आपको यहाँ पे ध्यान देने की जरूरत है। ध्यान से देखिएगा, अभी हमको यहाँ पे E का फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। E का फॉर्मूला हमें किधर लगाना होता है, अगर आप ध्यान से फिर से इस बात को समझे, velocity along the line of impact, right? So line of impact के along ही velocities का फॉर्मूला लगाना है। So E is equal to normal के डायरेक्शन वाली वेलोसिटीज क्या क्या है, v cos phi टकराने के बाद एंड u cos theta टकराने से पहले, यानी कि E is equal to v cos phi upon u cos theta, यानी कि जो v cos phi है वो आपको E times u cos theta है, ठीक है। V cos phi जो होगा वो E टाइम्स होगा E, uh, u cos theta।
ये आपका इक्वेशन नंबर टू है और ये आपका इक्वेशन नंबर वन है। हमें इस सिचुएशन में v और phi को सॉल्व करना होता है। तो अगर आप इक्वेशन नंबर वन और टू को आपस में डिवाइड कर देंगे तो आपको ये निकल के आ जाएगा, यहाँ से आप phi सॉल्व कर लोगे। और अगर आप इक्वेशन नंबर वन और टू को स्क्वायर करके ऐड कर दोगे तो आपको यहाँ से v का इक्वेशन निकल आएगा। ठीक है, अब तीसरा केस यहाँ पे क्या बनता है, अगर आपका Coefficient of Restitution E जो है वो जीरो के बराबर है तो आप यहाँ पे देख सकते हो अगर आपने ई को ही जीरो पुट कर दिया यानी कि v cos phi ही जीरो है, राइट। वर्टिकल डायरेक्शन में टकराने के बाद कोई वेलोसिटी नहीं है, सो बेसिकली ये बॉल आपको हॉरिजॉन्टली निकल जाएगा इस तरीके से with the speed u sine theta. अगर ई की वैल्यू जीरो है तो बॉल आपको टकराने के बाद हॉरिजॉन्टली निकल जाएगा। क्लियर एकदम। और चौथा इसमें हमसे क्या सवाल पूछा जा सकता है, impulse. What is the impulse imparted on this ball? So basically इस नॉर्मल की वजह से इस बॉल के Momentum में चेंज आया है। और आपने अभी-अभी मेरी बातों को सुना होगा कि हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में Momentum में कोई चेंज नहीं आता है। पहले भी u sin theta था और बाद में ये जो v sin phi है वो भी u sin theta के ही बराबर है। तो जो भी Momentum में चेंज आता है वो आपको वर्टिकल डायरेक्शन में आता है, right. So impulse is equal to final momentum minus initial momentum, right? So what is your final momentum? That is your mass into v cos phi, right? सिर्फ वर्टिकल डायरेक्शन में ही आपको Momentum में चेंज आया है तो वर्टिकल डायरेक्शन का ही चेंज इन Momentum लिखेंगे। So m into v cos phi minus minus टकराने से पहले आपको जो वेलोसिटी है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में थी तो वो वाला Momentum आप नेगेटिव लेंगे। So basically minus minus plus हो जाने वाला है। सो इवेंचुअली आपको यहाँ पे प्लस साइन ही आने वाला है। So this is your change in momentum, this is your change in momentum. और अगर आपको ई की वैल्यू वन है, अगर आपको ई की वैल्यू वन है तो आप इस बात को समझ सकते हैं कि आपका जो v cos phi होगा वो u cos theta के ही बराबर है, क्योंकि v और phi आपको u और थीटा के बराबर था। तो यहाँ पे आपको जो इंपल्स है वो डायरेक्टली हो जाएगा टू एम यू कॉस थीटा। ठीक है, तो ये वाला जो स्टैंडर्ड वैरायटी वो आपसे जेई में पूछा जा सकता है कि अगर आपका इलास्टिक कोलिजन है तो बताइए what is the change in momentum. Standard है two M U cos theta. Clear एकदम, राइट। और अगर ई की कुछ वैल्यू है तो इस तरीके से आप ये फॉर्मूला लगाएंगे जहां पे आपको v और phi यहां से सॉल्व करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हम यहाँ हम लोग यहाँ पे Head-on Collision के बारे में, यानी कि आपका इस तरीके से दो बॉल है आपस में कोलाइड करता है and after the collision they have velocities v1 and v2। तो ऐसे सिचुएशन में जो कि बहुत नॉर्मल सा सिचुएशन है, यहाँ पे आप हमेशा दो इक्वेशन लगाते हो। एक होता है आपका Momentum Conservation, राइट, क्योंकि सिस्टम पे लगने वाला जो नेट फोर्स है वो आपको जीरो है, तो initial total momentum is equal to final total momentum. यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि ये मोमेंटम्स यानी कि जो वेलोसिटीज है वो वेक्टर क्वांटिटी है, तो अगर आपने राइट साइड को पॉजिटिव माना है तो उसी हिसाब से यहाँ पे आप लोग वैल्यूज भी सब्स्टिट्यूट करोगे। ठीक है, And the second equation being your E equation. आपको क्वेश्चन में बता दिया जाएगा कि ई की वैल्यू वन लेनी है कि पॉइंट फाइव लेनी है कि पॉइंट थ्री लेनी है या वॉट एवर, ठीक है। तो ई का फॉर्मूला तो आपको पता ही है, velocity of separation upon velocity of approach. इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके आप v1 और v2 की वैल्यू को सॉल्व कर सकते हैं। फॉर्मूला रटने की जरूरत नहीं है, आपके पास ये दो इक्वेशन आप बहुत क्विकली सॉल्व कर लेंगे इन ची-, इन चीज़ों को, ठीक है। और यहाँ पे ई का क्या-क्या वैल्यूज, अ, होता है और उसमें क्या-क्या कंडीशन है वो भी आपको पता होना चाहिए। अगर आपकी ई की वैल्यू वन है तो सिस्टम का एनर्जी कांस्टेंट है, यानी कि शुरुआत का एनर्जी इज इक्वल टू बाद का एनर्जी। अगर आपका जीरो और वन के बीच में है तो एक पार्शियल एनर्जी का लॉस हुआ है, और अगर आपसे लॉस पूछता है तो initial energy minus final energy, और अगर ई की वैल्यू जीरो है तो मैक्सिमम एनर्जी लॉस होगा, और कैसे निकालेंगे तो again initial minus final kinetic energy. Clear है एकदम। अब यहां पे अगर हम लोग बात करें एक स्पेशल केस की, अगर आपका दोनों मास बराबर है और अगर आपका कोलिजन परफेक्टली इलास्टिक है, Head-on Collision है, so after collision the bodies basically exchange their velocities. ठीक है, आप इसको डिराइव कर सकते हो, लेकिन आप सीधे यहाँ पे एग्जाम्पल देखो, दोनों मासेस फाइव के जी है, ठीक है, इलास्टिक, uh, Collision होने वाला है, ई की वैल्यू वन है, पीछे वाले का वेलोसिटी पाँच था, आगे वाले का दो है, तो अब पीछे वाले का दो हो जाएगा और आगे वाले का पाँच हो जाएगा। They are basically interchanging their velocities, and when I say the word velocity, magnitude के साथ साथ डायरेक्शन भी एक्सचेंज करता है वो लोग, ठीक है। एक और एग्जांपल देखिए, अब इसका वेलोसिटी आगे के डायरेक्शन में पाँच है और इसका वेलोसिटी पीछे के डायरेक्शन में दस था, राइट। तो ये दस अब इस वाले को मिल गया टू के जी को, राइट। सो डायरेक्शन भी वो लिया है इसका, और ये पांच आपको फॉरवर्ड डायरेक्शन में था, तो अब इसका वेलोसिटी पांच हो जाएगा फॉरवर्ड डायरेक्शन में, ठीक है। मासेस सेम होना चाहिए, ये कंडीशन है आपके पास, ठीक है। यहाँ पे एक और एग्जांपल देखिए जिसपे आपको और अच्छा सवाल क्रिएट किया जा सकता है। आपके सामने यहाँ पे एक पेंडुलम है, ये Bob है जिसका मास एम है, लेफ्ट साइड से आपको एक और मास आता है, उसका मास भी एम है, और कोलिजन आपको मान लीजिए परफेक्टली इलास्टिक है। टकराने से पहले इस मास का वेलोसिटी अगर यू था और ये वाला अगर रेस्ट पे था, तो after the impact they are going to exchange their velocities, यानी कि अब इस वाले का वेलोसिटी जीरो हो जाएगा और इस वाले का वेलोसिटी यू हो जाएगा। अब इसके बाद आपसे और भी कुछ पूछा जा सकता था कि बताइए ये Bob आपको कितना एंगल मैक्सिमम ऊपर जाने वाला है, राइट। वही वाला कॉन्सेप्ट एंगुलर एम्पलीट्यूड, क्लियर है एकदम। अच्छा, अपना ये वाला कॉन्सेप्ट भी देख लेते हैं। इस पे बहुत सवाल आपसे पूछा गया है, चाहे वो आपका jee main 2020 हो या फिर 21 हो, Oblique Collision, राइट। कोई खास डिफिकल्ट चीज है नहीं, यहाँ पे आप समझ सकते हैं कि Oblique Collision होने वाला है। तो यहाँ पे आपका आफ्टर द Collision मान लीजिए ये आपको अलग-अलग डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, तो भैया है तो Momentum Conservation, तो आप एक्स में अलग कंजर्व करो, वाई में अलग कंजर्व करो, ठीक है। जहां तक jee mains लेवल की बात है, आपको हमेशा Oblique Collision में इलास्टिक Collision ही सवाल में दिया रहेगा, यानी कि E is equal to one, यानी कि काइनेटिक एनर्जी आप कंजर्व कर सकते हो, ठीक है।
एडवांस लेवल पे जब हम जाते हैं तो आपको यहाँ पे इनइलास्टिक Collision भी होता है, वो अभी हम लोग यहाँ पे नहीं देखेंगे, हम लोग यहाँ पे इस केस को एम्फेसिस कर रहे हैं। तो मान लेते हैं कि पीछे वाली बॉल की वेलोसिटी u1 है, आगे वाली की u2 है, right. After the collision m2 आपको v2 से जा रहा है, making an angle theta two with the x axis, और v1 velocity से m1 travel कर रहा है, थीटा वन एंगल बना रहा है एक्स एक्सिस के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे आपको तीन इक्वेशन लिखना आना चाहिए, एक एक्स एक्सिस पे Momentum Conservation, दूसरा वाई एक्सिस पे Momentum Conservation, और तीसरा एनर्जी Conservation, क्योंकि इलास्टिक Collision है। क्लियर है एकदम? तो ध्यान से देखिए, एक्स में अगर आप Momentum कंजर्व कर रहे हैं तो शुरुआत में अगर दोनों का ही एक्स में ही वेलोसिटीज था, so m one u one plus m two u two is equal to m two v two cos theta two, m one v one cos theta one, ठीक है। और अगर हम लोग वाई डायरेक्शन की बात करें तो शुरुआत में वाई डायरेक्शन में कुछ भी नहीं था और बाद में राइट इसका हो जाएगा m two v two sine theta two, और क्योंकि इसका वेलोसिटी का वाई कंपोनेंट नीचे आने वाला है तो नेगेटिव लेंगे, so minus m one v one sine theta one. और एनर्जी Conservation तो बड़ा ही सिंपल सा है, शुरुआत का total kinetic energy is equal to बाद का टोटल काइनेटिक एनर्जी। इसी तीन इक्वेशन से आपका सारा सवाल इसका ईजिली हैंडल हो जाता है। हाँ, यहाँ पे भी आपको एक स्पेशल केस है जिसका आपको ध्यान रखना है, आप इसे जरूर एनसीईआरटी में डिराइव भी करते होंगे। स्पेशल केस क्या है कि अगर आपका आगे वाला मास रेस्ट पे है, दोनों मासेस की वैल्यू सेम है, m1 m2 के बराबर है, u2 जो है वो जीरो के बराबर था और इलास्टिक Collision है, तो आफ्टर द इंपैक्ट इनके बीच का जो एंगल है थीटा वन प्लस थीटा टू वो हमेशा 90 डिग्रीज होगा। कभी-कभी आपको डायरेक्ट सवाल भी पूछ लिया जाता है कि अगर थीटा टू थर्टी डिग्री है तो बताइए थीटा वन कितना है, सो दैट इज 60 डिग्रीज। अगर आपको ये चीज़ पता था तो आप इजीली 10 सेकेंड्स के अंदर अंदर सॉल्व करके बढ़ जाओगे, नहीं तो फंस जाओगे। ठीक है एकदम। अच्छा, इसके ऊपर सवाल कहाँ से करना है वो आपको अंत में लिंक्स दिखाया जाएगा, राइट। सब कुछ इसी चैनल पे है, चिंता बिल्कुल नहीं करना है। ये जो आपका लास्ट टॉपिक है मास वेरिएशन, हालाँकि यहाँ पे आपको सिर्फ इसका एक फॉर्मूला बताया जा रहा है। यहाँ पे कॉन्सेप्ट क्या कहता है, ये आपके सामने एक बेसिकली रॉकेट है और रॉकेट के बैकवर्ड डायरेक्शन से आपको बेसिकली फ्यूल कंबस्ट होके इजेक्ट हो रहा है, ठीक है। मान लेते हैं ये जो आपको निकल रहा है गैसेस, उसका वेलोसिटी v रिलेटिव है। आपको सवाल में हमेशा v रिलेटिव ही दिया जाएगा। This is velocity of gas with respect to this rocket, ठीक है। आपको ये v रिलेटिव पता है और ये जो आपको गैसेस निकल रहा है वो किस रेट से निकल रहा है वो भी आपको क्वेश्चन में मेंशन रहता है, which is your D M by D T, right. किस रेट से आपको गैसेस निकल रहा है वो आपको मास के टर्म्स में दिया हुआ है, केजी पर सेकेंड।
अगर ये दोनों आपके पास है तो इस गैस के निकलने के कारण इस रॉकेट के ऊपर फॉरवर्ड डायरेक्शन में एक थ्रस्ट फोर्स लगता है, एक रिएक्शन फोर्स लगता है, जिसका फॉर्मूला आपको दिया जाता है V relative multiplied by dm by D T. अब इसी फॉर्मूले का इस्तेमाल करके आपसे jee mains में भी सवाल पूछा जा चुका है, इवन 2021 में भी, ठीक है। तो वो सभी क्वेश्चन कहाँ पे है, उनका सोल्यूशन कहाँ पे, वो अभी आपको बताया जाएगा। लेकिन अगर आपको इस टॉपिक को इन डेप्थ समझना है, चेन प्रॉब्लम भी समझना है, तो आप ज़रूर से हमारा ये वीडियो को देखें जहां पे हमने इसके ऊपर पूरा पीएचडी किया है, डेरिवेशन के साथ साथ इसके सारे कॉन्सेप्ट को कवर किया है। Variable Mass Concept, इसका जो लिंक है वो यहाँ पे भी है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये वीडियो खुल जाएगा। एट द सेम टाइम इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिलेगा। क्लियर एकदम? अब आपको क्वेश्चंस जो करना है वो आप यहां से कर सकते हैं। 2021 फेब, मार्च, जुलाई, अगस्त एंड 2020, टोटल 37 क्वेश्चंस है आपको centre of mass, collision and conservation of momentum को मिला के, और 2020 में तो काफी अच्छे क्वेश्चंस आपसे पूछे गए थे, ठीक है। सभी को करें, जरूर से करें, राइट। इसके अलावा अगर आपको और भी रिविजन करना है तो ये उस प्लेलिस्ट का लिंक है, और भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करना है अलग अलग चैप्टर के तो ये उसका प्लेलिस्ट का लिंक है, और ये हमारा गोल्ड माइन लिंक है। ये एक ऐसा एक्सेल फाइल है जहां पे हमारे पूरे चैनल का जितना भी एजुकेशनल कंटेंट है वो यहाँ पे ऑर्गेनाइज वे में उन सभी का लिंक दिया हुआ है। आई होप आपको ये पूरा कंटेंट समझ में आया है, अच्छा लगा है, आपके रिवीजन को और ज़्यादा ये स्मूथ करेगा आपके ड्रीम को अचीव करने के लिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर से कर ले, वीडियो को लाइक कर ले, and we shall be meeting in the next video very soon. तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय।